कश्मीर में हुए पुल्मावा अटैक में जहां हमारे देश के 18 जवान शहीद हो गए वहीं इस खट्डा ने पूरे देश में एक गुसे का माहोल खड़ा कर दिया है और हमारी भोजपुरी इंडस्ट्री भी इससे अचूती नहीं है जी हाँ भोजपुरी इंडस्ट्री के सभी स्ठार एक जूट होकर इस हमले का विरोध कर रहे हैं इस आतंकवादी हमले का विरोध कर रहे हैं और सरकार से मांग कर रहे हैं कि 18 सहीद CRPF जवानों का बलिदान ऐसे ही जाया न जाए इस तरह के आतंकवादी हमले के बाद अब मोदी सरकार को एक्षन लेना चाहिए भी यह चाते हैं कि इट का जवाब पत्थर से दिया जाए क्या पवन, क्या खेसारी, क्या रानी चटरजी, क्या अंजरा सिंग और क्या आमरपाले दूबे और अक्षरा सिंग सभी एक ही भाषा बोल रहे हैं कि इट का जवाब पत्थर से दिया जाए आतंकवादियों के इस हमले का जवाब उन्ही की भाषा में उन्हें समझाया जाए वैसे देखा जाए तो मोधी कारेकाल जल्द ही खत्म होने वाला है देखना ये दिल जस्प होगा कि इस तरह के हमले का मोधी सरकार अपने अंतिम कारेकाल में किस तरह का मोतोड जवाब देती है हमें भी उमीद है सरकार से कि इस तरह के हमले का मूतोड जवाब दिया जाए जहां बेकसुर बेगुना 18 CRPF के जवान शहीद हो गए